Hello students, welcome to Global Online ugcnet channel. तो आज हम एच पी set exam जो कि 28 अप्रैल को हुआ है आपका, उसका Challenging Answer Key यानी प्रोविजनल आंसर की कब आएगा, देन रिजल्ट उसका कब तक आएगा, उसका टेंटेटिव, Tentative Date हम इस वीडियो में देखेंगे। तो स्टूडेंट्स, Challenging Answer Key क्या होता है, यानी चैलेंज किसको करना चाहिए, कौन स्टूडेंट है जो कि चैलेंज आंसर कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। देन रिजल्ट कब तक आएगा ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो लास्ट ईयर के जो एग्ज़ाम हुए थे, जैसे कि ट्वेंटी, टू थाउजेंड ट्वेंटी, ट्वेंटी में जो एग्ज़ाम हुआ था, देन टू थाउजेंड नाइन्टी, टू थाउजेंड सेवेंटी जो एग्ज़ाम हुए थे, इनका जो प्रोविजनल आंसर की जो आती है, जैसे कि 28 को हमारा एग्ज़ाम हुआ है, 28 अप्रैल को, अप्रैल को ये एग्ज़ाम हुआ है, तो इसका एक मंथ के बाद यानी ये रिज़ल्ट आएगा, प्रोविजनल आंसर की आएंगी। आ, फिर 27 या 28 को इसका, 27 या 28 मई को इसका रिज़ल्ट या प्रोविजनल आंसर की आएंगी, यानी वन मंथ का गैप होता है स्टूडेंट्स। उसके बाद 10 या 15 दिन ये, 10 से 15 दिन ये आपको आंसर चैलेंज कर सकते हो आप। आंसर यानी चैलेंज आंसर कैसा कर, कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। Challenging Answer Key क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ एक बार। जैसे कि आपने एग्ज़ाम में ऑप्शन बी करेक्ट किया है, क्वेश्चन नंबर का वन ऑप्शन बी आपने करेक्ट किया है, देन ये ऑप्शन बी ही करेक्ट है, बट जो प्रोविजनल आंसर की आती है उसमें यहाँ पर ए दिखा रहा है, ए उन्होंने दिया है, तो यानी आपको कंफर्म पता है कि बी ही इसका राइट ऑप्शन है, तो आप इस आंसर को चैलेंज कर सकते हो। और जैसे कि आपको लास्ट ईयर का जो कट ऑफ था वो 50 है, 50% है, 50 आपके सब्जेक्ट का जो है वो 50% है, यानी 300 में से 300 में से 150 जो मार्क है वो यानी क्वालिफाइड है इसको। और आपका इस ये जो आपका एग्ज़ाम है इसमें आपका 28 आ रहा है, twenty eight, twenty, sorry, forty eight, forty nine आपका यानी आ, आपका परसेंटेज आ रहा है, तो आप चैलेंज कर सकते हो, 2-3 क्वेश्चंस को आप चैलेंज कर सकते हो। नहीं तो फिर आपका फोर्टी, फोर्टी आपका आ रहा है, 40% आ रहा है और आप चैलेंज कर रहे हो, वैसे भी आपको पता है मैं क्वालिफाइड नहीं हूँगा, तब भी आप यानी ये चैलेंज कर रहे हो, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि 1000 से यानी अभी तो बढ़ गया होगा रेट मे बी, तो 1000 मिनिमम 1000 इसका चार्ज होता है वन क्वेश्चन को चैलेंज करने के लिए। तो इस तरह से चैलेंज वही करिए, यानी उससे फ़ायदा हो आपको, यानी 48 49 आपका परसेंट है अभी और एक दो आपका बढ़ सकता है तो आप चैलेंज कर सकते हो और आप, आप क्वालिफाइड हो सकते हो। तो ऐसे ही स्टूडेंट को यानी आंसर को आंसर को चैलेंज कीजिए। उसके बाद 10 से 15 दिन के बाद इनका चैलेंज आंसर की का जो विंडोज़ है वो क्लोज़ हो जाता है। फिर उसके बाद 60 से 70 दिन इनको लगता है, 60 से 70 दिन इनको आंसर की 60 से 70 दिन इनको आंसर की फाइनल आंसर की जो होती है, रिज़ल्ट जो होता है वो डिक्लेयर करने में इनको लगता है 60 से 70 दिन। यानी एग्ज़ाम से लेकर तो रिज़ल्ट तक इनका 100 टू 115 डेज़, 115 या फिर 120 डेज़ में ये रिज़ल्ट आता है। तो इस तरह से स्टूडेंट्स आपका रिज़ल्ट यानी तीन महीने बाद आपका रिज़ल्ट आता है, तीन से चार महीने भी लग जाते हैं कभी-कभी, मिनिमम तीन महीने में आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। यानी अभी अप्रैल, मई, जून, जुलाई में आपका रिज़ल्ट आएगा। जुलाई अगस्त भी लग सकता है, जुलाई में मिनिमम जुलाई में तो आपका रिज़ल्ट आना ही है। तो इस इस तरह से स्टूडेंट्स आपको आ, मैंने आपको चैलेंज कौन स्टूडेंट कर सकते हैं उनका उनका भी एग्जाम्पल दिया है। देन रिज़ल्ट कब आएगा उसका आप अंदाज़ा लगा सकते हो। सौ से 120 दिन तक यानी रिज़ल्ट आने का आने का टाइम होता है, यानी उनको वर्कआउट उस पर करना पड़ता है। जब आप चैलेंज करते हो आंसर को, फिर उसको उनको क्रॉस चेक वगैरह कर कर फिर वो फिर से करेक्शन करके फाइनल रिज़ल्ट जारी करते हैं। इस तरह से स्टूडेंट्स आपका जो एच पी सेट का एग्ज़ाम हुआ है अभी 28 को, तो उसका रिज़ल्ट आने में अभी तीन महीने, कम से कम तीन महीने तो लग ही जाता है। इस तरह से स्टूडेंट्स आज का अपडेट था। अगर आपको अपडेट पसंद आया होगा तो आप लाइक कीजिए एंड uh, अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह से स्टूडेंट्स ऑफिशियल वेबसाइट पर भी हम देखेंगे कि देखिए बाईस ग्यारह दो हज़ार बीस को एग्ज़ाम हुआ था। यहाँ पर यहाँ पर देखिए 2070, 2080, 2090 को ये एग्ज़ाम हुए हैं। तो इस तरह से स्टूडेंट्स इनका जो लास्ट जो यानी रिज़ल्ट आने का टाइम होता है, इससे मैंने एनालिसिस किया कि हंड्रेड डेज़ यानी सौ दिन तो लग ही जाते हैं मिनिमम। तो इस तरह से स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पर एनालिसिस करके आपको ये बताया है सब कुछ। इस तरह से आपका यानी सौ सौ या 120 दिन तो लग ही जाता है रिज़ल्ट आने में। इस तरह से स्टूडेंट्स आपको अगर वीडियो पसंद आएंगे तो लाइक कीजिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, धन्यवाद।